नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत हमारी यूटीब जनान न्यूजेंड आर्ट में दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त अत्पाल हम गाउं गोरकपूर में हैं और यहां पर हमारे साथ कुछ गरामिन मोजुद हैं इनकी पिछले कई सालों से गली की समस्या है जो आगर गाउं में भी पानी घुषने की स्थीती बन जाती है कई घरों की दिवारें वो भी कंड़म हो चुजिक है ऐसी गली है जिसमें पानी के निकासी और घली की समस्या वो पिसले कई सालों से बनी हुई है यहां पर हमारे साथ कुछ गरामिन मोजुद है इनकी समस्या को जानते हैं कि सब्सक्राइब नाड़ा से बने इसका जिए बहुत जंद की इसे पहलती है यह 2013 2013 2013 2013 2013 से समझे पास भी गया मैंले ने टेम दिया दो मिन्ने का बार मैं मैंने में गए थे मैंले के पास तो देख लो कितने मैंने होगी करीबें एक साल होगी ना मैंले ने कुछ किया है तो यह अब आज क्या कुछ प्रोग्राम था किया से कुछ मिले आप तो आज आपने गड़ी के लिए वह ला है क्या कुछ समझ्या होती है कि कितने सालों से क्या समझ्या रही है गली ना बनने है उनको लेकर तमाम त्रेकिन को दिखते हो रही है क्या समस्या आपको गली यह जाती सुचक में यह अपने बाई बिठा देते हैं ऐसी पद पर जोगे पूरे बारत के विकास का मैन सरवसों जो होता है वो पंचायत होती है बारत के विकास के लिए ग्राओं की जो पंचायत होती है वो मूख्य वो मिका होती है उससे अगर हम मजबूत बनाएंगे तो उससे देश का विकास होगा यही कार तो मंत्री जी ने आश्वासन दिया कि हम दोनों यहां है और आपकी आपकी समस्या बहुत गहरी है आप इस तरब आपने जो मैं समस्या पूछ रहे हैं वो समस्या आपने बता आपने अलग चीज बता दे लेकिन आप यह बहुत ज्यादा इस वह आठ साथ साल हो गई इसको कर करते हुए तो अब इसने मंत्री जी ने अमारे चोधरी रंजीत सिंग और दुड़ा राम जी ने आशासन दिया गया आपकी गल्ली जल्द से जल्द बन जाएग और सरपंच से इस विशे में मिले तो सरपंच ने ग्रांट का वाला दोएके आना का निकर दी आले किसी मंत्री रंजीत चिंग और दुड़ा राम जीगा तो इनका स्टेंड में जबूत है और यह गली जल्द बन जाएगी तो दोस्तों यह देखा आपने कि यह गली की समश्चाएं हैं और आज जो गाउं में मंत्री चोधरी दुड़ा राम और रंजीत चुटाला पहुंचे थे तो तुमाम तरह की लोगों की समश्चाएं निकल कर आ रही हैं जो गरीबों की समश्चाएं आपने पहला हमारा वीडियो देखा था जी गरीब जो मनरेगा की मजदूरी करने वाले लोग है उनकी समश्याई थी और इदर आप जो देख रहे हैं कि जो तमाम जो गंदा पानी की निकासी नहीं हो पारी है गलियों में और बारिस का जो मोसम होता उससे ये जो गलियां है ये पानी से लबाला भर जाती है जो गंदा गोरकपुर फटेवाडिस्टी का एक बड़ा गाउं है तो इस तरह की तमाम तरह की यहां पर इसानियां होती रहती है लोग उनसे जूजते रहते हैं इसी तरह की तमाम समश्याओं को आप देखने के लिए लोगों की मजबूरियों को समझने के लिए हम लोगों से मिलते रहेंगे उसकी समाशाओं को आवाज को उठाते रहेंगे आप हमारे साथ जुड़े रहें नमस्कार जैहिंद